Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए ये बहुत ही सुंदर केबल पैटर्न लेकर आई हूँ। इस design को आप ladies cardigan में, ladies jacket में, gents half sweater में, बच्चों के sweater में, हर प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखने में बहुत ही सुंदर है और बनाने में बहुत ही आसान है। ये बहुत ही जल्दी और आसानी से बनने वाला design है। ये आठ सिलाई का design है। आठ सिलाई हमें बार बार रिपीट करनी होती है। आठ सिलाई रिपीट करने पर ये देखिए इतना सुंदर design बनकर आता है। ये हमारी राइट साइड है इस इस तरह से, और ये रॉन्ग साइड है। रॉन्ग साइड हमें हमारी ये इस तरह से नज़र आएगी। ये हमारे design की रॉन्ग साइड है। और इसके लिए हमें जो फंदे चाहिए होंगे वो हमें टेन मल्टीपल के फंदे चाहिए होंगे। हमें दस के जोड़े से फंदे चाहिए होंगे। दस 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 इस तरह से टेन प्लस के फंदे चाहिए हमें। अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, इसे बनाने के लिए मैंने इसमें बीस फंदे लिए हैं टेन मल्टीपल के। दस प्लस दस, दस के जोड़े से हमें फंदे लेने होते हैं। और हमने इसमें दो सिलाई उल्टे उल्टे की बना ली है, एक लाइन बना ली है हमने। अब ये हमारी सीधी साइड है, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे बनाना। ये हमारी फर्स्ट रो है। पहले हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे। One two three four five. ये इस तरह से हमारे पांच फंदे हो गए। One two three four five. अब उन आगे करेंगे। अब हम पांच फंदे उल्टे बुनेंगे, लेकिन सिलाई पर दो बार इस तरह से धागा लपेटेंगे। ये देखिए, इस तरह से पांच फंदे उल्टे बनाएंगे और दो बार सिलाई पर इस तरह से धागा लपेटेंगे। ये देखिए, दो धागे आगे। इस तरह से हमें पांच फंदे बनाने हैं उल्टे। दो तीन चार पाँच। इस तरह से हमने ये पांच फंदे बना लिए। ये देखिए, हमारे दस फंदे हो गए। अब फिर से हमें रिपीट करना है। ये ऊन पीछे करेंगे, फिर से पांच फंदे सीधे बुनेंगे। One two three four five. फिर से ऊन आगे करेंगे। हम पांच फंदे इसी तरह से बुनेंगे, दो बार सिलाई पर ऊन लपेटेंगे इस तरह से। One two three four five. ये हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए पहली सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब ये हमारी सेकंड रो है उल्टी साइड। अब हमें क्या करना है, ये हमने दो पांच फंदे बुने थे दो बार इस पर धागा लपेट कर, अब ये हमें खोल लेने हैं इस तरह से। थ्री फोर फाइव, ये पांच फंदे हो गए। One two three four five. अब ये हमें सिलाई पर इसी तरह रखने हैं और अगले हमें पांच फंदे बुन कर लेने हैं। ये हमें पांच फंदे उल्टे बुनने हैं। ये पांच फंदे हमें ऐसे ही छोड़ देने हैं। ये देखें one two three four five. अब हम पांच फंदे उल्टे बुन कर लेंगे। One two three four five. One two three four five फंदे हमने बुन कर लिए हैं उल्टे। अब फिर से हम इन फंदों को खोल देंगे इस तरह से। One two three four five. One two three four five, ये पांच फंदे हैं। अब फिर से हम ये आगे के पांच फंदे बुन कर लेंगे उल्टे। ये देखिए इस तरह से। One two three four five. ये देखिए ये हमें यहाँ पर इस तरह से थोड़ा सा ल्यूज रखना है ताकि ये खिंचाव ना आए इसमें। ये हमें अब दो सिलाई पूरी हो गई है। अब ये हमारी तीसरी सिलाई है सीधी साइड। अब हम पांच फंदे सीधे बुनेंगे। One two three four five. ये पांच फंदे सीधे बुनने के बाद ये जो हमने धागे खोले थे, अब हमें इनको पांचों फंदों को एक साथ सिलाई पर लेना है बैक लूप से, और हमें ये फंदे हमें यहाँ से बुनने हैं बैक लूप से। One two three four five, पांच फंदों को एक साथ बुनकर अब हम पांच फंदे बनाएंगे इससे। ये फर्स्ट फंदा हो गया, first, second, three, four, और ये फाइव। ये हमारे पाँच फंदे बन गए। पाँच फंदों से हमने पाँच फंदे बना दिए। One, two, three, four, five. इस तरह से ये पाँच फंदे हो गए। फिर से हम पाँच फंदे सीधे बुनेंगे। One, two, three, four, five. पाँच फंदे हो गए। और फिर से ये पाँच फंदे हैं जो हमने खोले थे। और फिर से हम इनको बैक लूप से बुनेंगे इस तरह से और पाँच फंदों का पाँच बनाएँगे। One, two, three, four, five. ये हमारी तीसरी सिलाई भी पूरी हो गई इस तरह से। अब ये हमारी फोर्थ रो है। इसमें हम सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनकर सिलाई को कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। थ्री, फोर, फाइव। फिर आगे के इस तरह से सभी फंदे उल्टे बुनकर सिलाई हम कंप्लीट करेंगे। अब ये वो फंदे हैं जो हमने पांच फंदों से पांच फंदे बनाए थे, इन्हें भी हम इसी तरह से बुनेंगे। ये हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब ये हमारी पांचवी सिलाई है। अब ये जो पांच फंदों का केबल हमने यहाँ पर बनाया है, अब हमें यहाँ पर बनाना है और यहाँ पर हमें पांच फंदे सीधे बुनने हैं। अब देखिए ये पांचवी सिलाई है हमारी, ध्यान दें आप इस बात पर। पांच फंदे सीधे बुनेंगे, पांच फंदे उल्टे बुनेंगे और दो बार इस पर सिलाई पर फंदा लपेटेंगे इस तरह से। One, two, three, four, five. अब पाँच फंदे सीधे बुनेंगे, ऊन पीछे करेंगे, पाँच फंदे सीधे। One two three four five. इस तरह से ये पाँच फंदों पर हमने केबल बनाया है, पाँच फंदे हमने सीधे बुने हैं। इस तरह से ये दस फंदे हो गए। दस फंदे हमारे ये हैं, इन्हें भी हमें इसी तरह से रिपीट करना है। ऊन आगे करेंगे, पाँच फंदे उल्टे बुनेंगे, दो बार सिलाई पर धागा लपेटेंगे, इस तरह से पाँच फंदे बनाएँगे। One two three four five. आखिर में पाँच फंदे हैं, ऊन पीछे करेंगे, आखिर के पाँच फंदे सीधे बुनेंगे। ये हमारी पांचवी सिलाई भी पूरी हो गई। अब ये हमारी छठी सिलाई है, पाँच फंदे हम उल्टे बुनेंगे। One two three four five. पाँच फंदे उल्टे बुने। अब जिन पे हमने दो बार धागा लिया था फंदों पर, अब उनको हम खोल देंगे। One two three four five. इनको हम अब इसी तरह से रखेंगे और अगले हम पांच फंदे बुन कर लेंगे। One two three four five. पांच फंदे हो गए हमारे। अब ये पांच फंदे हैं जिन पर हमने डबल धागा लपेटा था, अब इनको हम खोल देंगे। One two three four five. ये हमारी छठी सिलाई भी पूरी हो गई इस तरह से। अब ये हमारी सातवीं सिलाई है। ये देखिए, ये यहाँ पर है धागा और ये पांच फंदे हैं हमारे शुरू के जिन पर हमने धागा खोला है। इनको अब हम बैक लूप से बनाएंगे इस तरह से, यहाँ से इस तरह से लेकर यहाँ बैक लूप से सीधे बुनेंगे। पांच फंदों से हम पांच फंदे बनाएंगे। One two three four five. ये पांच फंदे हो गए हमारे।
One, two, three, four, five. अब पाँच फंदे सीधे बुनेंगे। One, two, three, four, five. ये पाँच फंदे सीधे हो गए। One, two, three, four, five. अब ये पाँच फंदे हैं, ये देखिए सिलाई पर। अब हम इन्हें बैक लूप से इधर से पीछे की साइड से बुनेंगे पाँच बार। One, two, three, four, five. पाँच फंदों से हमने पाँच फंदे बना दिए। इस तरह से देखिए पाँच फंदों से पाँच फंदे बन गए हैं। अब हम पाँच फंदे सीधे बुनेंगे। One, two, three, four, five. ये इस तरह से हमारी सातवीं सिलाई भी पूरी हो। अब ये हमारी आठवीं सिलाई है, रॉन्ग साइड। इन सभी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। ये हमने पांच फंदों से पांच फंदे बनाए थे, इनको भी हम उल्टा बुनेंगे इस तरह से एक एक करके। ये इस तरह से फंदे बुनेंगे हम इनको। पांच फंदों से पांच फंदे बनाए थे। वन, टू, थ्री, फोर, ये फाइव। ये हमारी आठवीं सिलाई भी कंप्लीट हो गई। ये देखिए आठ सिलाई हो गई हमारी पूरी। ये देखें आप, आठ सिलाई पूरी होने पर ये कितना सुंदर design बनकर आया है। इसी तरह से आप बार बार आठ सिलाई का रिपीट करिए तो बहुत सुंदर design बनकर आएगा। मैं आपको फिर से दिखाती हूँ आठ सिलाई पूरी होने पर फिर से हम कैसे रिपीट करेंगे। पांच फंदे हम सीधे बुनेंगे। One, two, three, four, five. पांच फंदे सीधे, फिर ऊन आगे करेंगे और पांच फंदे उल्टे बुनेंगे सिलाई पर दो बार ऊन लपेट कर। इस तरह से पांच फंदे बुनने हैं हमें। One, two, three, four, five. ये फाइव हो गए। फिर से ऊन पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे। One, two, three, four, five. फिर ऊन आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे, सिलाई पर दो बार ऊन लपेट कर। इस तरह से दो बार ऊन लपेटेंगे सिलाई पर। One, two, three, four, five. इस तरह से देखिए हमें फिर से आठ सिलाई रिपीट करनी है। ये देखिए आठ सिलाई बार बार रिपीट करने पर ये इतना सुंदर design बनकर आता है। ये हमें आठ सिलाई बार बार रिपीट करनी है तो ये बहुत ही सुंदर design बनकर आएगा। आप इसे gents sweater में ज़रूर अप्लाई करें, ज़रूर ट्राई करें इसे। ये बहुत ही सुंदर design है, बहुत ही जल्दी बनने वाला design है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें। इससे आपको मेरी हर वीडियो की अपडेट मिलती रहेगी। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।